SachinSakarkar इनका सवाल है कि कभी-कभी एक साथ दो व्यक्ति कहते हैं कि हमको भूत दिखा है, तो दो व्यक्तियों को एट अ टाइम तो हेलुसिनेशन नहीं हो सकता है। क्यों नहीं हो सकता है? हो सकता है, क्योंकि अगर एक ही वातावरण में दोनों लोग हैं, दोनों की मान्यता एक ही तरह की है और एक को भूत दिखता है तो दूसरे को देखना भी संभव है। ये न्यूरोसिस ट्रांसफरेंस होता है। जो भी हमारी कल्पना है उसी ढंग की कल्पना दूसरे व्यक्ति की है। ये पहला डरा हुआ है, वो भूत देखता है, मुझे भूत दिखा, मैं डर गया, दूसरे को भी दिखता है। अब ये न्यूरोसिस ट्रांसफरेंस हो सकता है, लेकिन अक्सर नहीं होता ऐसा आप मानते हैं। तो जब एक कहता है कि मैंने भूत को देखा है, तो दूसरा अगर उसका भूत पर विश्वास है तो दूसरा अपने आप बोल देता है कि मैंने भी देखा है। ये इंसान की प्रवृत्ति है। आप कोई भी एक्सीडेंट का वर्णन किसी से सुनिए, वो इस ढंग से उस एक्सीडेंट का वर्णन करेगा कि जैसा वो पहले से वहाँ खड़ा था और उसके सामने एक्सीडेंट हुआ। हालाँकि एक्सीडेंट होने के बाद वो वहाँ पहुँचता है, लेकिन बाकी लोगों से जो सुनता है वो अपना अनुभव कर कर लोगों को बोलता है। तो ये मानवीय प्रवृत्ति का हिस्सा है कि मैं भी उस का एक साक्ष्य हूँ, ये कहने की इंसान की प्रवृत्ति होती है। इसमें डेलिबरेटली झूठ बोलने का कारण नहीं होता है, लेकिन ये प्रवृत्ति का हिस्सा है, इस कारण भी ऐसे लोग बोल सकते हैं। लेकिन कौन आदमी झूठ बोल रहा है, कौन आदमी सच बोल रहा है, इसका बहुत अच्छे ढंग से हम पता लगा सकते हैं और बहुत आसान भी है वो। अगर आपको इस क्षेत्र की बहुत अच्छी जानकारी है तो क्या दिख सकता है, क्या भूत लग सकता है और क्या नहीं लग सकता है, इसका बहुत अच्छा एहसास होता है। इसके लिए मैं एक छोटा सा उदाहरण दूँगा। अब मेरे कॉलम रेगुलर लोकमत में चलते थे। लोकमत में बैठे बैठे ही खामगांव के परिसर में जो एक बहुत बड़ी घटना घटी थी उसकी न्यूज आ चुकी थी। घटना ऐसी घटी थी कि रास्ते पे एक ड्राइवर ने भूत को देखा, इतना डरा, भूत 9-10 फीट ऊँचा, स्त्री थी, सफेद कपड़े पहने हुए। तो वो इतना डरा कि उस भूत को देखकर उसने सीधा उसका कंट्रोल छूट गया और उसने जाकर एक पेड़ को टक्कर मार दी ट्रक की। पुलिस केस हुई।
पुलिस केस में ये लिखा गया कि ड्राइवर को भूत दिखा इसलिए वो डर गया। अब पुलिस केस में ही लिखा गया है तो नेचुरली वो पेपर में आएगा। पेपर में आने के बाद में उस जो, जो हमारा प्रतिनिधि था वहां का, उसको काफी लोगों ने टॉर्चर किया। अरे क्या मानव साहब इतना लिखते हैं, लोकमत में सब होता है और उसी लोकमत में तूने ये लिख दिया, कैसा ये? इसलिए उसने मुझे फोन किया था कि सर मेरे को बहुत लोग टॉर्चर कर रहे हैं, बहुत गाली दे रहे हैं। अब जो था मैंने तो लिख दिया जैसे कि जैसे न्यूज़ देने थी, सब जगह यही न्यूज़ आने वाली थी, मुझे कल्पना थी, लेकिन सर इसका स्पष्टीकरण आपको देना चाहिए, आप आ जाइए, हम यहाँ ढूंढेंगे। मैंने कहा कि मुझे खामगांव आने की नागपुर से कोई ज़रूरत नहीं है, 300 किलोमीटर है, इतने दूर आने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ के यहाँ मैं बताता हूँ क्या हुआ होगा, ढूंढना काम तुम्हारा है, तुम ढूंढो। ये जो ट्रक चलते हैं तो रात में वेश्याएं वहां खड़ी होती है ये ट्रक के ड्राइवर्स के लिए। तो ये जो देखा इसने भूत 9-10 फीट ऊंचा, उसका रिपोर्टिंग है पुलिस केस में, उस ड्राइवर को पूछ कर कर तो कुछ होने वाला नहीं है। पहला काम करो, पुलिस की मदद लो, जो भी इंस्पेक्टर है मुझसे बात करवाओ, उनसे बात मैं बात बात करता हूं। और उस एरिया को, उस एरिया में रात को ट्रक ड्राइवर्स के लिए जो औरतें खड़ी रहती है उन सबको पकड़ो और उनको इंटरोगेट करो, तुमको ये 9-10 फीट वाली भूत मिल जाएंगे। कुछ ही घंटों बाद मुझे मेरे प्रतिनिधि का फोन आ गया, सर बोले आपकी बात सच निकली, ये अमुक अमुक औरत थी कल खड़ी, ये जो अमुक अमुक औरत खड़ी थी उसने कबूल किया, वो कोई ज्यादा ऊंची नहीं है, आम औरत से थोड़ी ज्यादा ऊंची है, 5.5 फुट के ऊपर है, 5.75 फुट के नीचे है। इसको लगा कि अपना हमेशा वाला ट्रक ड्राइवर आ रहा है, इसलिए वो रोड पर आकर ऐसे खड़ी होकर हाथ बताने लग गई। ट्रक जैसे ही नजदीक आया उसके ध्यान में आया कि हमेशा वाला नहीं है, भलता ही कुछ तो भी हाथ में लगेगा, इसलिए वो चुपके से पेड़ के पीछे जाकर खड़ी हो गई। ये ड्राइवर को पहले दिखा कि एक औरत आई, हाथ खड़ा किया, फिर गायब हो गई। उसके मन में पहले से ही भूत की कल्पना हो गई, डर गया, कंट्रोल छूट गया, जाकर पेड़ को ठोक दिया, आगे की केस हो गई। अभी ये जो वर्णन किया गया 9-10 फीट का, उसके ऊपर मैं अड़ा रहता तो इस सवाल का जवाब ढूंढना मेरे लिए भी संभव नहीं था। इंसान इस मनोवस्था में किसे एग्जैगरेटेड कल्पना कर सकता है, इसकी अगर आपको जानकारी है तो आप सही जवाब ठीक ढंग से ढूंढ सकते हो। मैं बैठे बैठे मेरे पेपर के टेबल पर, लोकमत के टेबल पर बैठे बैठे मैंने ये प्रॉब्लम सॉल्व कर दी थी।
आगे दूसरे दिन ये सब छप के आया, बात खत्म हो गई, भूत की वगैरह बात खत्म हो गई। नहीं तो आज तक लोग मुझे सुनाते रहते हैं कि देखो पुलिस केस में आई है, भूत देखा है ड्राइवर ने, पुलिस ने भी एफआईआर में लिखा है। ये बात आज तक मुझे सुनाई जाती।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube channel Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।